चलिए टाइप 1 के क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें बोला है एक घड़ी प्रत्येक घंटे में 10 मिनट तेज हो जाती है, यदि सुबह 7 बजे सही समय मिला दिया जाए तो उस घड़ी में सुबह के 10 बज रहे होंगे, तो वास्तविक समय क्या होगा। ठीक, आपसे वास्तविक समय पूछा है, घड़ी में को 7 बजे मिलाया जा रहा है और हर घंटे में ये एक घंटे में प्रत्येक घंटे मतलब एक घंटे में 10 मिनट लेट हो रही है। सुबह 7 बजे मिला दिया गया तो सुबह 7 बजे से लेके सुबह के 10 बजे तक कितने घंटे हुए, गैप कितने घंटे का हुआ, 3 घंटे का हुआ। तो एक घंटे में 10 मिनट लेट हो रही है घड़ी, तो 3 घंटे में कितने मिनट लेट होगी आपकी घड़ी है, 3 घंटे में आपकी लेट होगी कितना, अगर 10 मिनट लेट हो रही है तो 3 घंटे में आपकी 30 मिनट लेट होगी। तो ये जो हमारा टाइम है 30 मिनट लेट हो जाएगा, वो तेज हो जाएगा, सॉरी ये 10 मिनट तेज हो रही है तो एक घंटे में 10 मिनट तेज हो रही है तो 3 घंटे में कितने मिनट तेज होगी, 30 मिनट तेज होगी। तो हमारा जो वास्तविक समय होगा वो क्या होगा, अगर घड़ी में 10 बज रहा है और वो घड़ी क्या है आपकी तेज है, ये टाइम जो है फास्ट का है, तो वास्तविक समय पूछा है तो घड़ी जब 10 बजा रही होगी उस घड़ी जो आपकी घड़ी डिफॉल्ट है तो उस समय वास्तविक समय आपका होगा वो इस माइनस कर देंगे, तो हमारा जो 10 बज रहा था उससे 30 मिनट माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, 9:30 हो जाएगा, 9:30 AM ये हमारा ओरिजिनल टाइम होगा। ठीक, ये तो आपकी हो गई जब घड़ी तेज हो। अब यहीं पे जहां तेज है आपका यही घड़ी 10 मिनट मंद हो जाए, ठीक, ये घड़ी 10 मिनट मंद हो जाए मतलब धीमी हो जाए, तब आपका क्या होगा आंसर, तब ये आपका आंसर दे सकते हो कि अगर एक घंटे में 10 मिनट स्लो होती है घड़ी, ठीक, तो 3 घंटे में कितनी स्लो होगी, 30 मिनट स्लो होगी। अगर उस घड़ी में डिफॉल्ट घड़ी में 10 बज रहे होंगे तो आपकी वास्तविक घड़ी में कितना बज रहा होगा, तो वास्तविक घड़ी आपकी 30 मिनट स्लो है तो 10, तो हम उसमें 30 मिनट एक्स्ट्रा प्लस कर देंगे, तो एक्स्ट्रा प्लस करने में आ जाएगा हमारा 10:30। ये हमारा जो होगा वो ओरिजिनल टाइम होगा, ओरिजिनल घड़ी में जो समय हो रहा होगा, क्योंकि ये घड़ी जो हमारी जो है ये स्लो चल रही है। तो ये आपके टाइप 1 के दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक तो आपका तेज और स्लो पे बनता है और आपको ओरिजिनल टाइम। चलिए टाइप 2 के क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन में बोल रहा है एक घड़ी प्रत्येक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है, यदि उसे सोमवार सुबह 7 बजे सही समय मिला दिया जाए तो पुनः वह कब सही समय दिखाएगी। ठीक, आपका ये फिर से वही समय पूछ रहा है, ये टाइप 2 का क्वेश्चन हो गया। तो टाइप 2 के क्वेश्चन में फिर से वही समय पूछ रहा है, तो हम देख रहे हैं कि हर एक घंटे में, एक घंटे में ये 20 मिनट फास्ट हो जाती है। ठीक, तो आपको क्या करना है, जब भी आपको पुनः वही समय पूछे तो हम 12 घंटे पीछे जाते हैं। 12 घंटे का मतलब कितना भी घड़ी को पीछे करेंगे चाहे आगे करेंगे, यहाँ फास्ट का बोला है तो घड़ी को हम कितना 12 घंटे तेज करेंगे। तो जैसे ये 20 मिनट फास्ट होती है हर एक घंटे में, तो 12 घंटे फास्ट करने का मतलब 12 घंटे में कितने मिनट होते हैं, 720 मिनट। अगर उसी घड़ी को फिर से हम वही टाइम हमें दिखाना हो तो 12 घंटे हम पीछे कर देंगे, चाहे आगे कर देंगे। तो अगर 12 घंटे हम पीछे करें, मतलब आगे करें 720 मिनट फास्ट करें, तो कितने घंटे में होगा ये फास्ट 720 मिनट, तो 1/20 इंटू 720, तो ये हो जाएगा आपका 36। 36 घंटे अगर इसे हम फास्ट कर दें तो फिर से हमारा वही समय दिखाएगी। तो 36 घंटे मतलब कब, किस दिन, सोमवार को ये मिलाई गई थी सुबह 7 बजे, तो सोमवार को सुबह 7 बजे, ठीक से मंगलवार को सुबह 7 बजे आपका क्या हो जाएगा, 7 AM से 7 AM, ये 24 आवर हो जाएगा। ठीक, अब मंगलवार के शाम को 7 बजे 7 PM पे 12 घंटा और, तो 24 और 12 36, ये हो गया 36 घंटे। मतलब मंगलवार को, ट्यूसडे को, ठीक है, ट्यूसडे को शाम के 7 बजे वो फिर से सही समय दिखाएगी। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको करना क्या है, एक शॉर्ट ट्रिक है, एक शॉर्टकट है। तो आप जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप याद रखो h upon, ठीक है, मिनट इंटू 720, ये आप याद रखो। h मतलब हो गया आपका कि ये प्रत्येक घंटा बोलता है ना, प्रत्येक घंटे में इतना फास्ट हो जाती है, तो वही घंटा मतलब यहाँ पे एक रख दोगे, एक घंटे में जितना मिनट फास्ट हो जाए, कितना मिनट फास्ट या स्लो होती है, फास्ट या स्लो होती है। और ये आपका 720 जो होता है फिर से उतना ही घंटा में 12 घंटा चाहे 12 घंटे चाहे 720 मिनट हमें तेज या फास्ट करना है उस घड़ी को। तो आप जब इस फॉर्मूले पर रखोगे, एक प्रत्येक घंटे में कितना मिनट तेज हो जाती है, 20 मिनट तेज हो जाती है, और 720 से इसे कर दोगे डिवाइड तो ये हो जाएगा आपका 36, यहाँ से भी आएगा तो यहाँ से फिर से वही आंसर आएगा। तो आप याद रखो जब भी आपके इस टाइप के क्वेश्चन हो कि आपसे पूछा जा रहा हो कि फिर से वही घड़ी फिर वही समय कब बताएगी जब उसे मिला दिया गया हो और वो घड़ी कुछ आपका मिनट तेज या स्लो चलती हो। अब इसी में हम आते हैं, अगर ये स्लो चलेगी जहां तेज लिखा है तो वहीं पे जहां आप वैल्यू रख रहे हो h upon m, तो ये स्लो की वैल्यू हो जाएगी इंटू 720। बोल रहा है घड़ी जब बुधवार रात 7 बजे को देखा गया तो 20 मिनट तेज चल रही थी, और जब गुरुवार को देखा गया, ठीक है, जब गुरुवार को देखा गया तो ये रात के 10 बजे दिखा गया तो 10 मिनट मंद चल रही थी। तो बुधवार से गुरुवार, बुध के वेडनेसडे के बाद थर्सडे आता है, तो बुध से गुरुवार के 7 बजे से लेकर 7 बजे तक 24 घंटा हो जाता, ठीक, और प्लस 7 बजे तक और 3 घंटा और ज्यादा 10 बजे तक, 10 बजे इसे देखा गया था, तो 24 प्लस 3 टोटल कितने घंटे हो जाएंगे, 27 घंटे हो जाएंगे। तो ये आपके हो गए 27 घंटे। तो 27 घंटे में कितना तेज हुई? पहले तो ये 20 मिनट तेज थी, अब बाद में ये 10 मिनट मंद हो गई, तो डिफरेंस कितने का हुआ आपके पास, तो वही निकालना है। तो चलो देखते हैं। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला ये है कि आपकी घड़ी अगर, ठीक है, H M1 upon M1 plus M2 into H, ये जो फॉर्मूला है वो बताता है आपसे कि M1 मतलब जो जितना पहले मिनट स्लो या फास्ट रही हो, M1 plus M2 या प्लस माइनस दो स्लो या फास्ट रही हो घड़ी आपकी। और ये होता है कितने घंटे का डिफरेंस हो रहा है, जैसे बुधवार से गुरुवार कितने घंटे का डिफरेंस है, आवर का डिफरेंस। इस पे हम जब रख देंगे तो हमारा आंसर निकल आएगा। जैसे बोल रहा है कि जब 7 बजे बुधवार को देखा गया तो कितना मिनट तेज थी। अब देखेंगे यहाँ पे कि हम M1 M2 plus कब लेंगे और M1 M2 minus कब लेंगे। जब आपकी घड़ी एक फास्ट हो रही हो और दूसरी आपकी स्लो हो रही हो, या पहले स्लो हो रही हो दूसरी फास्ट हो रही हो, ठीक, तब हम आपका प्लस लेते हैं। और M1 minus M2 कब लेंगे, जब आपकी पहली घड़ी फास्ट हो रही हो और दूसरी घड़ी भी फास्ट हो रही हो, और जब आपकी पहली घड़ी स्लो हो और दूसरी घड़ी भी स्लो हो, तब M1 minus M2 लेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए एक फास्ट है एक स्लो है, तो हम क्या करेंगे, M1 plus M2 लेंगे। तो M हमारा फॉर्मूला बनेंगे M1 plus M2 into H। तो आप जब करोगे इसे सॉल्व तो M1 मतलब पहले कितना 20 मिनट तेज थी, उसके बाद से M1 की वैल्यू 20, फिर M2 की वैल्यू कितने मिनट कम हो गई, 10 मिनट मंद हो गई, इंटू H कितने घंटे का डिफरेंस है 27। तो ये आपका होगा कुछ ऐसे कि 20 अपॉन 30 इंटू 27, ये काटेंगे तो यह 3 9 आएगा न 3 के, और यहां से आ जाएगा 18 घंटे। मतलब 18 घंटे बाद फिर से हमारी ये घड़ी जो है सही समय बताएगी। तो 18 घंटा कब होगा आपका, 18 घंटा मतलब बुधवार से हम 18 घंटा जोड़ेंगे तो बुधवार के शाम के 7 बजे से लेके गुरुवार को मतलब थर्सडे को आपको सुबह 7 बजे 12 घंटा हो जाएगा, और 6 घंटा और जोड़ दो तो मतलब कहाँ पहुंच जाएंगे हम 1 बजे, मतलब थर्सडे को थर्सडे को 1 बजे दोपहर में हमारी घड़ी जो है सही समय बताएगी। ठीक, तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया। अगर इस टाइप का आपके पास क्वेश्चन आता है तो आप डायरेक्ट याद रखो कि इसमें क्या होता है कि एक ही घड़ी को एक बार बोला जाता है कि वो जब किसी दिन देखा गया तो वो स्लो है चाहे फास्ट है, और जब किसी और दिन देखा गया तो वो जो है, अगर पहले दिन देखा गया तो तेज है, दूसरे दिन देखा गया तो वो क्या हो गई, स्लो हो गई। तो उस केस में हम क्या करते हैं, फॉर्मूला याद रख लेते हैं कि m1 upon m1 plus m2, और ये प्लस कब होगा, जब एक घड़ी स्लो और एक घड़ी फास्ट हो, और m1 minus m2 कब होगा, जब आपकी दोनों फास्ट या दोनों स्लो हो, उस केस में हम ये करते हैं। तो ये आपका यहाँ से आ जाएगा 18 घंटे सॉल्व करने के बाद, और 18 घंटे बाद मतलब हम जोड़ लेंगे, बुधवार को मिलाई गई थी, बुधवार से 18 घंटे आपका पूछो पहुंच जाएगा थर्सडे को 1 बजे। तो हमारा ये सही समय। चलिए टाइप 2 के तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं। इस क्वेश्चन में आपके दो घड़ी हैं, ओवरऑल 3 घड़ी है। दो घड़ी में आपको बताया गया है और तीसरी घड़ी आपकी जो ओरिजिनल घड़ी है उससे कंपेयर करना है। बोला गया कि एक घड़ी हर एक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है और दूसरी घड़ी हर एक घंटे में 20 मिनट मंद हो जाती है। यदि इन्हें मंगलवार शाम 4 बजे सही समय मिला दिया जाए तो यह पुनः कब सही समय दिखाएंगी। मतलब जो दो घड़ियां हैं दोनों में फॉल्ट है, एक हर एक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है और दूसरी हर एक घंटे में 20 मिनट स्लो हो जाती है। तो पूछ रहा है कि जो ओरिजिनल घड़ी के हिसाब से ये दोनों घड़ियां कब सही समय बताएंगी। ठीक, तो अब हम क्या करते हैं, इसमें देखते हैं इस क्वेश्चन को, इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए जब भी आपके पास दो घड़ी हो, आप याद रखो कि h upon m1 plus minus m2 into 720, ठीक है, कि कितने घंटे बाद, क्योंकि वही एक घड़ी जो है 20 मिनट फास्ट हो रही है, एक घड़ी 20 मिनट स्लो हो रही है, तो यही m1 plus m2 कब लगाना है। आप सभी लोग पिछले क्वेश्चन में जान गए कि जब एक घड़ी आपकी फास्ट हो रही हो और दूसरी आपकी स्लो हो रही हो, चाहे एक स्लो हो और दूसरी फास्ट हो, और m1 minus m2 कब लगाना है आपको, जो या तो दोनों स्लो हो या दोनों फास्ट हो। ठीक, तो आपको क्वेश्चन में क्या बोला गया है, बस इस सूत्र को याद रखिए, इस फॉर्मूले को, इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए, कि अगर एक घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है तो दूसरी घड़ी हर एक घंटे में 20 मिनट मंद हो जाती है। और ये आवर जो है आपका, ये बताता है कि कितने घंटे में कितना मिनट तेज या मंद हो जाती है। जैसे एक घंटे में तो यहाँ आएगा 1, अगर यही क्वेश्चन में घुमा देता आपसे कि हर एक घड़ी हर 2 घंटे में 20 मिनट तेज हो जाती है, तो हर 2 घंटे में तो यहाँ h की वैल्यू 2 हो जाती। ठीक, यहाँ पे h की वैल्यू 1 होगी क्योंकि हर एक घंटे में है। अगर क्वेश्चन में दिया होता हर 2 घंटे चाहे हर 3 घंटे में, तो h की वैल्यू क्या हो जाती है आपकी, 3 हो जाती। ठीक, तो आपको याद रखना है। अब इसे सॉल्व करते हैं कि हर एक घंटे में तो h की वैल्यू हो जाएगी 1, और यहाँ पे m1 plus m2 लेंगे क्योंकि एक तेज हो रही है और एक मंद हो रही है 20 मिनट, एक 20 मिनट तेज एक 20 मिनट मंद, तो m1 plus m2 लेंगे। तो m1 plus m2 की वैल्यू क्या होगी, एक 20 मिनट तेज है, 20 प्लस 20 40 इंटू 720, तो ये आ जाएगा 1/40 इंटू 720। तो इसे हम जब करेंगे तो यहाँ से आएगा 18 घंटे, मतलब 18 घंटे बाद ये हमारी जो दोनों घड़ियां हैं वो सही समय बताएंगी। तो 18 घंटे मतलब कि अगर ये मंगलवार को शाम के 4 बजे मिलाई गई थी, ठीक है, मंगलवार को शाम के 4 बजे मिलाई गई थी, 4 PM पे मिलाई गई थी, तो मंगलवार के बाद क्या आएगा आपका, वेडनेसडे आएगा। वेडनेसडे को सुबह 4 बजे आपसे कितना डिफरेंस हो जाएगा, 12 घंटे हो जाएगा, और 6 घंटे और चाहिए क्योंकि 18 घंटे बाद, तो 6 घंटे और चाहिए, तो वेडनेसडे को 6 घंटे और, तो 4 में 6 जोड़ दोगे तो वेडनेसडे को 10 AM पे हमारी ये दोनों घड़ियां सही समय दिखाएंगी। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो आपसे कुल मिला के टाइप 2 में जो 3 टाइप के क्वेश्चन कराएंगे इसी टाइप से पूछता है, जहां ये हर एक घंटा दिया वहां आपको घंटा चेंज कर सकता है कि हर 2 घंटे में, हर 5 घंटे में, बस आपको फॉर्मूला याद रखना है। उसमें आपके ये फॉर्मूला लगता है कि अगर कोई 2 घड़ियां हो, एक उसमें तेज हो रही है, चाहे मंद हो रही है, चाहे दोनों तेज हो रही हो, उस हिसाब से लगेगा। अगर दोनों तेज हो रहे हो तो यहाँ M1 minus M2 लगेगा, दोनों स्लो होंगी तो M1 minus M2 लगेगा, दोनों में से अगर एक स्लो एक फास्ट हो रही है तो M1 plus M2 लगेगा। ठीक, तो इस टाइप के आपके पूरे स्लो एंड फास्ट में क्वेश्चन बनते हैं। ठीक, तो ये हमारा हो गया पूरा क्लॉक। जो आपके सीट में क्वेश्चन दिए गए हैं उसको ध्यान से देखिए, जितना मैंने पढ़ा दिया है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होगा, स्लो और फास्ट के कुछ क्वेश्चन है उसमें वो सॉल्व करिए। और जो सीट के क्वेश्चन आपसे नहीं लग रहा है, ऐसा तो नहीं होगा कि आपसे कोई क्वेश्चन नहीं लगेगा, जो नहीं लग रहा है वो आप मुझसे बता सकते हो कि comment के माध्यम से कि सर ये क्वेश्चन नहीं लग रहा है, मैं उसका या तो वीडियो सॉल्यूशन या PDF solution मैं आप तक पहुंचा दूंगा। धन्यवाद।